यहाँ उपस्तित, मेडिकल जगत के सभी महानुभाव, अन्य महानुभाव, अलग-अलग स्थानों पर वीडियो कांफरंस से जुड़े हुए, सभी महानुभाव और असम के मेरे प्यारे भाईयों और बहनों, मा कामाख्यार ये पविट्रो भुमेर परा अहमर होमु भाट्री भग्नईलोई मोर प्रुणाम, आप सभी को रंगाले बिहु की बहुत बहुत शुब कामना हैं, इस पावन अउसर पर असम के नौर्थ इसके हेल्थ इंफ्रस्ट्रेक्टर को आज एक नई ताकत मिली है, आज नौर्थ इसको अपना पहला एम्स मिला है और असम को तीन नए मेडिकल कॉलेज मिले हैं, आई आई टी गुहाटी के साथ मिलकर आधुनिक रिसर्च के लिए पांसो बेड़ वाले सुपर स्पेशालिटी अस्पताल का भी सलान्यास हुआ है, और असम के लाखों लाख साथियों तक आईश्मान कार्ड पहुँचाने का काम मिशन मोड पे शुरू हुआ है, नए एम से असम के अलावा अरुनाचल प्रदेश, नागालेंड, मेगाले, मिजवराम और मनिपूर के साथियों को भी इसका बहुत लाब मिलने वाला है, आरोग्य के इन सारे प्रोजेस के लिए आप सभी को नौर्थिस के सभी मेरे भाईयों बहनों को बहुत-बहुत बधाई और बहुत-बहुत चुपकामना आए, भाईयों और भेनों, पिछले नव वर्षों में नौर्थिस्ट में कनेक्टिविटी से जुड़े इंफ्रास्ट्रेक्टर को लेकर बहुत चर्चा हुई है, आज जो भी नौर्थिस्ट आता है, तो यहां के रोड, रेल, एरपोर्ट से जुड़े कारियों को देखकर प्रसमसा किये विना रहने ही सकता है, लेकिन नौर्थिस्ट में एक और इंफ्रास्ट्रेक्टर पर बहुत तेजी से काम हुआ है, और वो है सोशल इंफ्रास्ट्रेक्टर, यहां सिक्षा और स्वास्त के सुविधाओं का जो विस्तार हुआ है, वो वाक ही दोस्तों, अभूत्पुरवा है, पिछले वर्ष जब मैं डिब्रुगर आया था, तो असम के अनेक जिलों में मुझे एक साथ कई अस्पतालों का सिलान्यास और उद्गाडन करने का आउसर मिला था, आज एम्ज और तीन मेडिकल कॉलेज आपको सौपने का मुझे सौभाग्य मिला है, बीते वर्षों में, असम में डेंटल कॉलेजों की सुविता का भी विस्तार हुआ है, इन सभी को नौर्थ इस्ट में लगातार बहतर होती रेल रोड कनेक्टिविटी से भी मदद मिल रही है, विशेश रुप से गर्भा वस्ता के दोरान महिलाओं को जो समस्या आती थी, वो अब दूर हुई है, इससे माता और बच्चे के जीवन पर संकट बहुत कम हुआ है, आजकल एक नई बिमारी देखने को मिल रही है, मैं देश में कहीं भी जाता हूँ, उत्तर में, दक्षिड में, दौर्थिष में, पिछले नव वर्षों में हुए विकास की चर्चा करता हूँ, तो कुछ लोगों को बहुत परिशानी हो जाती है, ये नई बिमारी है, वो शिकायत करते हैं, कि दसकों तक उन्होंने भी देश पर राज किया है, उन्हें क्रेडिट को नहीं मिलता, क्रेडिट के भूखे लोगों और जन्हता पर राज करने की भावना ने देश का बहुत अहीत किया है, अरे जन्हता तो जनार्दन का रूप होती है, इश्वर का रूप होती है, पहले वाले क्रेडिट के भूखे थे, इसलिए नौर्थ इस्ट उन्हें दूर लगता था, एक पराएपन का भाव उन्होंने प्रादा कर दिया था, हम तो सेवा भाव से, आपके सेवक होने की भावना से, समर्पन भाव से, आपकी सेवा करते रहते हैं, इसलिए नौर्थ इस्ट हमें दूर भी नहीं लगता, और अपने पन का भाव भी, कभी भी कम नहीं होता है, मुझे इस खुशी है कि आज नौर्थ इस्ट में लोगों ने विकास की बागडोर आगे बढ़ कर खुद संभाल ली है, वो नौर्थ इसके विकास से भारत के विकास के मंत्र को लेकर आगे बढ़ रहे हैं, विकास के इस नए अंदुलन में केंद्र सरकार एक दोस्त बनकर, एक सेवक बनकर, एक साथी बनकर, सभी राज्जों के साथ काम कर रही है, आज का ये आयोजन भी, इसी का एक जीता जाकता उदारण है, साथियों, दस्षकों तक हमारा पुर्वोत्तर कई और चुनोत्यों से जूजता रहा है, जब किसी सेक्टर में परिवारबाद, छेत्रबाद, ब्रस्टाचार और अस्थिरता की राजनिती हावी होती है, तब विकात होना असंभव हो जाता है, और यही हमारे हेल्थ केर सिस्टिम के साथ हुआ, दिल्ली में जो एम्स हैं, वो पचास के दसक में बना था, देश के कौने कौने से लोग आकर दिल्ली एम्स में हिलाज कराते थे, लेकिन दसकों तक किसी ने ये नहीं सोचा कि देश के दूसरे हिस्सों में भी एम्स खोलने चाहिए, अटल जी की जब सरकार थी, तो उन्होंने पहली बार इसके लिए पच्प्रयाश शुरू किये थे, लेकिन उनकी सरकार जाने के बाद, फिर सब शबता ठप पड़ गया, जो एम्स खोले भी गए, वहाँ व्यवस्ताएं खस्ता हाल ही रही, दो हजार चौदा के बार, हमने सारी कमियों को दूर किया, हमने बीते वर्षों में, पंदरा नए एंद पर काम शुरू किया, पंदरा, इन में से अगी अधिकतर में, इलाज और पढ़ाई, दोनों सुविदा सुरू हो चुकी है, एंद गुवाटी भी इस बात का उदारण है, कि हमारी सरकार जो संकल्प लेती है, उसे सिद्ध करके भी दिखाती है, ये असम की जनता का प्यार है, जो मुझे बार बार यहां ठींच के लिए आता है, शिला न्यास के समय भी, आपके प्यार ने मुझे यहां बुला लिया, और आज लोकारपन के समय भी, आपका प्यार बढ़ चड़ करके, और वो भी बिहू के पवित्र समय, यहां मुझे आने का आउसर मिल गया, यह आपका प्यार ही है, साथ यहों, पहले की सरकारों की नीतियों की वज़े से, हमारे हां, डॉक्टरों और दूसरे मेडिकल प्रोफेशनल की, बहुत कमी रही है, यह कमी, भारत में, क्वालिटी हेल्ट सर्विस के सामने, बहुत बड़ी दिवार थी, इसलिए, 29 वर्षों में, हमारी सरकार ने, मेडिकल इंफ्रास्रेक्चर, और मेडिकल प्रोफेशनल बढ़ाने पर, बड़े स्तर पर काम किया है, 2014 से पहले, दस सामों में, करीब 1500 मेडिकल कॉलेजी बने थे, पिछले नव वर्षों में, हमारी सरकार में करीब, 300 नए मेडिकल कॉलेज बने थे, पिछले नव वर्षों में, देश में MBBS सीटें भी, दो गुनी बढ़कर एक लाग से अधिक हो चुकी है, पिछले नव वर्षों में, देश में मेडिकल की PG सीटों में भी, 110 प्रतिशत की बढ़ोत्री हुई है, हमने मेडिकल सिख्षा के विस्तार के लिए, नेशनल मेडिकल कमिशन की स्थापना किया है, पिछले परिवारों को, बैकवर्ड फैमिलीज के बच्चे डॉक्टर बन सके, इसके लिए हमने आरक्षन की स्थापना का भी विस्तार किया है, दूर दराज वाले खेत्रों के बच्चे भी डॉक्टर बन सके, इसलिए हमने पहली बार भारतिय भाशाओं में, मेडिकल की पढ़ाई का विकल्प दिया है, इस वर्ष के बजेट में, डेड़ सो से अधिक नर्सिंग कॉलेज खोलने का, एलान भी किया गया है, अगर मैं नौर्सिस की बात करू, यहां भी बीते नव वर्षों में मेडिकल कॉलेज की संख्या, दो गुने से अधिक हो चुकी है, अभी अनेक मेडिकल कॉलेज ओपर काम चल रहा है, कई नए मेडिकल कॉलेज यहां बनने जा रहे हैं, बीते नव वर्षों में, नौर्थिस में मेडिकल की सीटों की संख्यापी बढ़ कर गया, पहले के मुकाबले दो गुनी हो चुकी है, बाई और बैनो, आज भारत में, हेल्ट सेक्टर में इतना काम इसलिए हो रहा है, क्योंकि, आप सभी देश वाच्छों ने, 2014 में, एक स्थीर और मजबुत सरकार बनाई, भाजपा की सरकारों में, नीती, किसी स्वार से नहीं, बल्कि राष्ट्र प्रधम, देश वासी प्रधम, इसी भावना से हमारी नीतियां तय होती है, इसलिए, हमने वोट बेंक के बजाए, देश की जनता की मुश्टिलों को कम करने पर फोकस किया, हमने लक्ष बढ़ाया, कि हमारी बेहनों को इलाज के लिए दूर न जाना पड़े, हमने तय किया, कि किसी गरीब को पैसे के अभाव में अपना इलाज न टालना पड़े, हमने प्रयास किया, कि हमारे गरीब परिवारों को भी, घर के पांस ही बहतर इलाज मिले, साथियों, मैं जानता हूँ, कि इलाज के लिए पैसे ना होना, गरीब की कितनी बड़ी चिंता होती है, इसलिए हमारी सरकार ने, पांच लाग रुपिय तक का मुप्त इलाज देने वाली, आईश्मान योजना शुरू की, मैं जानता हूँ, कि महंगी दवाईयों से गरीब और मद्दमबर्ग कितना परेशान होता है, इसलिए हमारी सरकार ने, नव हजार से ज़्यादा जन अउसदी केंद्र खोले, इन केंद्रों पर सेंकडों दवाईयां सस्ते में उपलब्द कराई, मैं जानता हूँ, हाट के ओपरेशन में, घुटने के ओपरेशन में, गरीब और मद्दमबर्ग का कितना ज़्यादा खर्च हो रहाता, इसलिए हमारी सरकार ने, स्टैंड की किमतों को निंत्रिस किया, किमतों को निंत्रिस किया, मैं जानता हूँ, कि जब गरीब को डायलिसिस की जरुत होती है तो वो कितना परेशान होता है इसलिए हमारी सरकार ने हर जिले में मुप्त डायलिसिस वाली योजना शुरू की लाखों लोगों को इसका फायदा पहुँचाया मैं जानता हूँ गंबीर बिमारी का समय से पता लगना कितना जरुरी होता है इसलिए हमारी सरकार ने देश भन में डेढ़ लाख से जादा हेल्थ और वेलनेस सेंटर खोले है वहाँ जरुरी टेस्ट की सुविदा दी है मैं जानता हूँ कि टीबी की बिमारी कितने दसकों से गरीबों के लिए बहुत बड़ी चुनोती बड़ी हुई है इसलिए हमारी सरकार ने प्रदान मंत्री टीबी मुक्त भारत योजना अभ्यान चुनू किया हमने एक बाकी दुनिया से पांच वर्थ पहले ही भारत को टीबी से मुक्त करने का लक्ष रखा है मैं जानता हूँ कि बिमारी किस तरह गरीब और मद्दम्र के परिवार को बरबात कर देती है इसलिए हमारी सरकार ने प्रिवेंटिव हेल्थ केर पर फोकस किया बिमार हो ही नहीं बिमारी आये ही नहीं इस पर फोकस किया योग आयुरवेद फिट इंडिया अभियान चलाकर हमने लोगों की निरंतर सहथ के प्रति जागरुत किया है साथियों आज जब मैं सरकार की इन योजनाओं की सफलता देखता हूँ तो खुद को धन्न मानता हूँ कि गरीब की इतनी सेवा करने का पर मात्मा ने और जनता जनारदन ने मुझे आशिरवाद दिया आश्मान भारत प्रदान मंत्री जनारों के योजना आज देश के करोडों गरीबों का बहुत बड़ा संबल बनी है बीते वर्सों में आश्मान भारत योजना ने गरीबों के 80,000 करोड रुपे खर्च होने से बचाए है जन अवसदी केंदरों की वज़े से गरीब और मद्दमर के 20,000 करोड रुपे खर्च होने से बचे है स्टेंट और नीव इंप्लांट की कीमत कम होने से गरीब और मद्दमर के हर साल 13,000 करोड रुपे बच रहे हैं मुप्त डायलिसिस की सुविजा से भी किजिने के गरीब मरीजों के 500 करोड रुपे से ज़्यादा खर्च होने से बचे हैं आज यहां असम के करीब शुरू हुआ है इस अभियान से असम के लोगों को बहुत बड़ी मदद मिलने वाली हैं उनके पैसे बचने वाले हैं साथियो मैं अक्सर देश के कौने कौने में हमारी सरकार की योजनाओं के लाभारतियों से मुलाकात करता रहता हूँ इसमें बहुत बड़ी संध्या में हमारी माताएं बैने हमारे देश की बेटे बेटियां हमारी महलाएं शामिल होती है वो मुझे बताती है कि पहले इसकी सरकारों में और अब भाजपा सरकार के समय में स्वास्त सुविधाओं में कितना बड़ा फरक आया है आप और हम ये जानते हैं कि जब स्वास्त की बात होती है इलाज की बात होती है तो हमारे हाँ महलाएं अक्सर पीछे रह जाती है हमारी माताओं बैनों को खुद को लगता है कि क्यों अपने इलाज पर घर का पैसा खर्च करवाएं क्यों अपनी वज़े से दूसरों को इतनी तकलीप दे सउसाधनों की कमी की वज़े से आर्थी तंगी की वज़ा से जिन हालातों में देश की करोड़ों महलाय रह रही थी उसमें उनका स्वास्त ही सबसे ज़्यादा प्रभावित था भाजपा के नेत्रतों वाली हमारी सरकार ने जो योजनाय शुरू की उसका बहुत बड़ा लाब हमारी माताओं बेहनों को महलाओं की सहत को हुआ है स्वच्छ भारत अभ्यान के तहद बने करोड़ों सोचाले ने महलाओं को बहुत सारी बिमारियों से बचाया है उजबला योजना के तहद मिले गैस उस गैस कनेक्शन से महलाओं को जान लेवा दुए से मुक्ति जिलाई है जल जिवन मिशन के तहद हर गर जल आने से करोड़ों महलाओं को पानी से होने वाली मिमारियों से बचा हुआ है मिशन इंद्र धनूस ने करोड़ों महलाओं का मुफ्त टिका करन करके उन्हें गंबीर मिमारी से बचाया है आईश्मान भारत योजना ने महलाओं को अस्पताल में पांच लाग रुपिय तक की मुफ्त इलाज का बरोसा दिया है प्रधान मंत्री मात्रों बंद्रा योजना ने महलाओं को गर्मावस्ता के दोरान आर्थिक मदद दी है रास्तिय पोशन है बियान ने महलाओं को पोश्टिक बोजन मुईया कराने में मदद की है जब सरकार सम्मेदन जिल होती है जब गरीब के प्रती सेवा की भावना होती है तो ऐसे ही काम किया जाता है साथियों हमारी सरकार भारत के हेल्थ सेक्टर का 21 सदी की आवश्यक्ता के मुताबिक आदुली करम भी कर रही है आज आईश्मान भारत डिजिटल हेल्थ मिशन से देश वांचों को डिजिटल हेल्थ आईटी दी जा रही है देश भर के अस्पतालों हेल्थ प्रफेशनल्स को एक प्लेटफरम पर लाया जा रहा है इससे एक क्लिक पर ही देश के नागरिक का पुरा हेल्थ रिकॉर्ड उप्लब्द हो जाएगा इससे अस्पतालों में इलाज की सुविदा बढ़ेगी सही डॉक्टर तक पहुंचना चरल होगा मुझे खुशी है कि इस योधना के तहट अभी तक लगवग 38 लाग 38 करोड 38 करोड डिजिटल आईडी बनाई जा चुकी है इसमें 2 लाग से अधिक हेल्थ फैसिलिटी और डेट लाग से अधिक हेल्थ प्रफेशनल्स बेरिफाई हो चुके है आज इस संजीवनी भी गर बैठे बैठे उप्चार का पसंदिदा माध्यम बनती जा रही है हम सुविदा का लाग देज भर के 10 करोड साथी ले चुके है इससे समाई और पैसा दोनों की बचत सुनिश्चित हो रही है भाईयों और भेनों भारत के हिल्थ केर सिस्टिम में परिवतन का सब्चे बड़ा अधार है सबका प्रयास कोरोना के संक्रकार में भी हमने सबका प्रयास की ताकत देखी है दुनिया के सब्चे बड़े सब्चे तेज सब्चे प्रभावी कोविट टिका करन अभियान की प्रसंसा अद्दुनिया कर रही है हमने मेडिन इंडिया वैक्षिन मड़ाई उन्हें बहुत कम जबाई के भीतर दूर दूर तक पहुचाया इसमें आशा वरकर आंग्रनवाडी कायर खरता प्रामरी हेल्थ केर वरकर से लेकर हर्मासिटिकल सेक्टर तक के सर साथी ने शांदार काम किया है इतना बड़ा महायगन तभी सबन होता है जब सबका प्रयास हो और सबका विश्वास हो सबका प्रयास की भावना के साथ हमें आगे बढ़ना है आईए सबका प्रयास से स्वस्त भारत सम्रुद्य भारत के मिशन को हम पूरी निष्टा से आगे बढ़ाए एक बार फिर एमस और मेडिकल कॉलेज के लिए असम के लोगों को मैं फिर एक बार बहुत-बहुत बधाई देता हूँ और आपने जो प्यार दिखाया इतनी बड़ी तादाद में आशिरवाद देने आए आपको प्रणाम करते हुए आपका धन्यवाद करते हुए मेरी वानी को विरान देता हूँ